हेलो सुडेंट्स जो आपका जे एडवांस 2024 का प्यपड़ था उसका जो फोर्थ सेक्शन था जिसके अंदर पैरेग्राफ वाले कुछे गए हालागी आंसर तो वहां भी निमेरिकल ही निकल के आ रहे थी जैसे कि पहले इंटीजर टाइप थे तो देखते हैं कि इसके अंदर कैसे रहे ठीक है तो 14 से 17 आपके इसके यहां पर मैं आपको बता देता हूँ प्लस 3 आपके थे करेट होने पर एंट 0 in all other cases तो negative marking यहां पर नहीं थी बच्चो देखते हैं कैसे करने हैं इन questions को तो पहला question आपके सामने यह रहा यह जो question है class 12 की topic से पूछा गया बच्चो यह आप wave optics के अंदर पढ़ते हैं question का level basically moderate ही था पहले में इसका जो है आपको answer बता देता हूँ 14th question का 14th question कह रहा है 8th bright fringe above the point O 8th bright fringe related to which calculation है let me tell you the correct answer for this इसका जो answer था 601.5 micrometer यह निकल के आता है ठीक है that is the answer देखते है कैसे करना है problem को in YDSC experiment each of the two slits A and B are shown in the figure are oscillating about their fixed center तो यह जो slits है यह ऐसे oscillate कर रही है बचो at a mean position okay mean separation of 0.8 तो हमें जो है small d की value बचो यहाँ पर 0.8 mm दे रखी है यहाँ पर आगे देखिये distance between the slits at time t is given by this तो इसने बोल रहा है distance जो है slits का यह तो मैंना absolute बता दिया था mean position वाला but distance जो है आपका function है उसको यह value ऐसे लिखी गई है 0.8 plus 0.04 sin omega t और यह पूरा data आपका mm में दिया वाय है बचो ठीक omega की value भी है आपको बता रखी है omega is 0.08 radians per second ठीक है the distance of the screen from the slit is 1 meter तो capital D की value बच्छो YDSE में यह capital D होता है 1 meter है wavelength जो use करी गई है वो 6000 angstrom की use की गई है interference pattern on the screen changes with time तो ओबिसी बात है जैसे-जैसे slits का distance change होगा interference pattern भी यहाँ पर change होगा the central bright fringe remains fixed at point हो वो भी सही बात है तो central bright fringe जो है यह ही पर रहेगी next question is that the 8th bright fringe above the point O oscillates with the time between two extreme positions ठीक है the separation between these two extreme positions in micrometer is वो जो दो extreme positions है जब आपकी 8th bright fringe होगी वो उपर भी जाएगी नीचे भी जाएगी oscillate करेगी because यहाँ पर slits oscillate कर रहे है उसके बारे में पूछा है ठीक है तो पहली चीज आपको पता होता है कि भाई की number की fringe कितने distance पर होती है इस तरह से आप लिखते हैं तो y की value आपकी यहाँ पर निकल के आती है n is 8 lambda d by d मैं value डालता हूँ यहाँ पर 8 lambda की value बच्चो 6000 एंग स्ट्रॉंग है d की value 1 है small d की जो value है आपकी ध्यान से देखिएगा आपने लिख रखी है 0.8 plus 0.04 डिनॉमिनेटर में बच्चो sin omega t है एंड यह mm में है mm means 10 to the power minus 3 यह cancel हो के 10 to the power minus 7 यहाँ पर फाइनल अंसर माइक्रो में निकालना है तो जान करके इसको मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ मैं बोलता हूँ कि सर यह बना हुआ है 600 इंटू 8 ठीक है और यह 10 to power minus 6 हो जाता है इससे तो यह माइक्रो में हो गया है डिवाइड भाय है 0.8 ठीक है अब देखना ध्यान से इसके अंदर साफ साफ लिखा है माइक्रो में देना है इसलिए हमने माइक्रो में कनवर्ट किया है यहाँ पर देखेगा आगे यहाँ पर हुआ 0.8 प्लस 0.04 sin omega t अब बात यह है कि यह तो y की value है question में क्या पूछा था question में पूछा था आपका that the separation between these two extreme positions तो यहाँ पर जो y की value है वो maximum कभ हो सकती है देखते है your y max value will be equal into your y max value will be equal into कि जब सर यह sin omega t 1 हो जाए अगर यह 1 हो जाएगा तो आपका result होगा 600 into 8 divide by 0.84 micrometer जब आपका y minimum हो जाएगा तो आपकी value होगी 600 into 8 divide by अचा ध्यान से देखना denominator बढ़ा हुआ तो यह minimum होगा उल्टा लिख दिया गया है उसे ठीक कर लेते हैं ठीक है तो यह ठीक करना बहुत जरूरी है यह आपका y minimum बना बच्चों और यह आपका y maximum बना ठीक है तो यहाँ पर देखिए y minimum था यह y maximum है यहाँ पर आप इसे subtract कर देंगे तो 0.76 micrometer अगर हम पूरा calculations यहाँ पर देखते हैं तो delta y मुझे निकालना है यहाँ पर y max minus y min if I try to solve this मुझे दिख रहा हिए 600 into 8 divide by 0.76 minus 600 into 8 divide by 0.84 ऐसा करने से बच्चो 600 into 800 and यह 1 by 76 minus 1 by 84 कुछ ऐसा relation बन जाता है that is 600 into 800 divide by 76 into 84 और यह subtract करने के बाद बच्चो आपको यहाँ पर 8 बन जाएगा ठीक है अब यह पूरा जो लंबा चोड़ा जो चीज थी आपको यहाँ पर थोड़ा सा time utilize करना था and इसे पूरा solve करके देखना था ठीक है so yes it is little bit time consuming thing मैं just यहाँ पर for the reference check check कर लेता हूं कि क्या answer मेरा बिल्कुल सही बना है या नहीं तो 600 into 800 into 8 let me tell you calculator not allowed in the examination ठीक है बट अगर time use करोगे तो इसे solve कर सकते हो ठीक है तो divide करता हूं यहाँ पर exactly 601.5 मेरा जो है answer यहाँ पर निकल क्या आता है that is the way we need to solve this problem 601.5 and हमने शुरवाच से ही सारी चीजे micrometer में छोड रखी धी यहाँ पर आपने लिखना छोड दिया था but this all is in micrometer so that is the final answer of this problem hopefully समझ में आया होगा कैसे करना है यह problem let us move to the next problem यहाँ पर next problem देखते है next problem जो है paragraph 1 का ही part है बच्छों तो देखी paragraph 1 के अंदर जो चीज है वापिस से यही चीज आपको लिखी भी मिली और भूला गया आपको the maximum speed in micrometer per second at which the 8th bright fringe will move अब आपको velocity पूछी है थोड़ा problem easy हो गया है reason क्योंकि आपको y की value पता है y is the position position की value आप already लिख चिक हैं देखना है आपर क्या लिखके आए आप यह रही आपकी position की value 8 lambda d by d solve करने पर यह आए था आपका तो आपने बोला 600 into 8 that is 4800 4800 micrometer divide by hopefully नीचे जो value है वो यही चीज लिखी भी होगी 0.8 plus 0.04 sin omega t ठीक है देख लेते हैं भाई अच्छा mm में हैं अभी गड़बड हो जाती है ठीक है बट यह mm में already डालके convert करने के बाद ही यह आ रहा है ठीक है तो यह convert करने के बाद ही final result आया है तो tension नहीं लेना है mm already converted है अब मुझे क्या करना है बस speed निकालने के लिए d y by dt करना है d y by dt करते ही problem solve हो जाती है d y by dt but question में लिखा है that maximum speed maximum के बाद में condition लगाएंगे पहले velocity निकाल लेते है that is equals to 4800 अभी answer micrometer per second बन जाएगा बच्छो अच्छा यह पहले उपर लिखो उपर लिखोगे तो power minus 1 नीचे आएगी और square बन जाएगा इसका that is 0.8 plus 0.04 sin omega t whole square answer differentiation इसका 0 हो जाएगा पीछे वाले part का differentiate करोगे तो आपको दिख जाएगा है यहापर 0.04 sin omega t का differentiation cos omega t then अंदर वाली चीज का differentiation करोगे तो omega और multiply हो जाएगा इस पूरे से ठीक है तो बड़े ध्यान से चीजों को समझके महाँ पर लिखना है देखते हैं कि क्या होगा यहाँ पर sir जरा values लिख ली जिए velocity is equals to minus sign के साथ जो है यहाँ पर sir इससे multiply करोगे यहाँ पर अच्छा देख लेना कहीं units का कुछ problem ना हो जाए हमारे साथ ठीक है 0.04 यह तो just एक number है omega radian per second में दे रखा है तो per second आ जाएगा no problem 4800 से अगर यह multiply हुआ तो 48 into 4 sir omega की value कितनी दे रखी है 8 into 10 to power minus 2 पीछे लिखा है बच्छों cos omega t and denominator में दे रखा है आपको 0.8 plus 0.04 sin omega t का whole square यह आपकी value micrometer per second में आ रही है अब यहाँ पर आगे सोचने की बात थी कि आपको इसे maximize करना है how can you do the maxima of this तो ज़रा सोचना है यहाँ पर कि आप maxima कैसे कर सकते होए यहाँ पर आपने differentiate करके यहाँ तक तो आप पहुँच चुके हो and आप बोलो के sir यहाँ पर इसके maximum value निकाल नहीं है तो ज़रा सोच लो भाई कोई ऐसी चीज तो नहीं है जो हम यहाँ पर miss कर रहे है ठीक है हाँ मैं बताता हूँ कि छोटी सी चीज क्या miss कर रहे है आप देखना ध्यान से सर यह sin omega t इसके variation से यह number तो बहुट छोटा है और छोटे में square कर रहे हूँ तो you can neglect this part a very important thing a very very important thing you can neglect this part the complete part is neglected here तो आपकी जो velocity की value निकल के आरे है बच्छो finally that will be equal into 48 into 4 into 8 mod maximum velocity 48 into 4 into 8 that will be equals to 32 into 10 to power minus 2 then denominator में आप देखेगा आपके सामने रहा है 0.8 का whole square that is equals to 0.64 तो यह 0.64 बन जाता है बच्छो and उपर जो है आपका cos omega t रह गया है बच्छो cos omega t रह गया है and यह micrometer per second बच्छो अगर मुझे यहाँ पर mod of v max निकालना है आपर अगर maximum निकालना है आपको cos omega t को 1 कर दीजी आप तो ऐसा करते से आपका 48 into 32 divide by यह नीचे आया 64 यह आपका micrometer per second बन जाता है your final answer will be equals to 24 तो यहाँ से आपका answer 24 micrometer per second बन जाता है that is the final answer of this problem problem difficult नहीं थी I hope समझ में आया होगा कि मैंने कैसे solve किया है so the final answer of this problem is 24 चालिए YDSC वाली problem निम्टी यह paragraph हमारा complete हुआ next question देखते है बच्छो यहाँ पर paragraph 2 यह जो question है बच्छो आपको class 11 से पूछा गया था यहाँ पर जो है center of mass की technique लगानी थी साथ-साथ मैं आपको जो है collisions के बारे में पता होना चीए था कि elastic collision में क्या होता है चले समझते question जो है बच्छो यहाँ पर मैं moderate category में define करूँगा इसा देखे क्या बोला है that two particles one and two each of mass m तो दोनों का mass बच्छो m हैं यहाँ पर तो यह दोनों masses बच्छो यहाँ पर same दे रखे हैं हमें m mass m mass आगे दिखते हैं are connected by a massive spring and are horizontal okay frictionless plane on a horizontal frictionless plane यह रखे में particles as shown in the figure initially two particles with their center of mass at x naught center of mass बीचो बीच है are oscillating with an amplitude a तो amplitude a से बच्छो यह oscillate कर रहे है and angular frequency omega thus the positions at a time t are given by this तो किसी time t पर positions है x naught plus d plus a sin omega t यह है यह है यह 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 फिर x naught minus d a sin omega t इसका कहने का मतलब है कि यह यह position कभी minus d है mean position और यह d जो है plus d यह mean position है respectively where d is greater than 2 a particle 3 of mass m moves towards this system with a speed u is equals to a a not omega by 2 से move कर रहा है यह यहापर and undergoes instantaneous elastic collision elastic collision की condition अभी हम लगाएंगे यहाँ पर with particle 2 particle 2 से elastic collision करना है time t not पर ठीक है finally particle 1 and 2 acquire a center of mass speed vcm collision के बाग center of mass vcm से आगे move करने लगेगा and oscillate with amplitude b तो center of mass भी oscillate करने लगेगा b amplitude से यहाँ पर and the same angular frequency omega तो यह सारी चीछे पूछी गई है आगे देखते हैं क्या है if the collision occurs at time t not is equals to 0 t not is equals to 0 पर collision हो रहा है value of vcm divided by a omega आप से यह चीछ पूछी गई है आप देखें बड़ी important बात यहाँ पर कि आपका t is equals to 0 पर क्या situation बनेगा अगर आप देखते हैं कि सर मैं time t is equals to 0 इस equation में डाल देता हूं तो यह पूरा component 0 हो गया आपका ठेक है अगर यह component आपका 0 हो गया इसका मतलब object कहां पर है आपका में पोजीशन पर में पोजीशन पर अगर आपका object होगा तो क्या यह मूव कर रहा होगा जी हां में पोजीशन पर अब्जेक्ट मूव कर रहा होता है तो उसी का बच्छो डाइग्राम बना दो में पोजीशन का कैसे मूव कर रहा होगा आपका object ठीक है, mean position पे आप कह सकते हैं यह आपर कि sir यह ऐसे जा रहा होगा V2 से यह ऐसे जा रहा होगा V1 से, sir now the important thing is कि इसकी velocity कैसे बता है mean position पे, easily निकाल सकते हो इस equation को differentiate करके, इस equation को differentiate करते तो dx1 by dt is equal to V1 that will be a omega cos omega t, similarly इसको differentiate करोगे आप, dx2 by dt is equal to V2 is equal to minus a omega cos omega t, अब दिखिए अगर आप यहाँ पर t को 0 डाल देंगे, तो cos 01 हो जाएगा, cos 01 हो जाएगा, एक की velocity a omega है, दूसरी की velocity minus a omega है, आपको यहाँ से पता चल जाती है, V2 की value negative आ रही है, तो वो दिख भी रहा है यहाँ पर कि यह minus a omega से आ रहा है, तो मैं इस picture को दुबारा से बना लेता हूँ और आपको समझाता हूँ कहानी क्या है, यह अपनी mean position पर है, spring attached है, और यह भी अपनी mean position से पास हो रही है, यह जो V1 है, यह a omega से इधर जा रही है, यह जो V2 है, यह negative sign का मदला only बच्छो direction होता है, a omega से इधर आ रही है, यह जो V3 है I guess a omega y2 ही दे रखा है इनोंने, a omega y2 से आ रही है तो यह picture आपके सामने clear हो गई है, ठीक है, collision occurs at t is equal to 0, इस condition पर collision हो जाएगा और आप से पूछा है कि VCM भाई, यह a omega निकाल दो, पहली चीज, जब collision होगा, तो आपको collision कौन सा का है, elastic collision का है के picture में देखना भाई, ठीक है, undergoes instantaneous elastic collision, लिखा हो है, elastic collision है, elastic collision की condition क्या होती है, अगर दो same mass की चीज़े होती है तो velocity exchange हो जाती है, so at the instant of collision हम कहेंगे sir, just at the instant of collision, t is not equals to 0 पे collision हो रहा है यहाँ पे, इसकी velocity पे कोई impact नहीं पड़ा, a omega, इनकी velocity exchange हो गई, यह a omega से इधर जा रही है और यह a omega by 2 से इधर जा रही है, ठीक है, अगर मैं VCM निकालना चाहता हूँ, तो VCM is equals to m1 v1 plus m2 v2 divided by m1 plus m2, इससे क्या आएगा आपका, आप कह सकते हैं कि sir, इससे जो हमारा result यहाँ पर बन रहा है, that is m into a omega by 2 plus m into a omega divided by 2m, यह cancel हो जाता है, हमारा result बनता है 3a omega by 2 into 2, the answer is 3a omega by 4 is the VCM, पर पूछे क्या गया था, VCM divided by a omega, so आपका final answer जाते है, 3 4th, that is 0.75 is the final answer of this question, बच्चों, इस तरह से question solve किया जाना था, अच्छा question था, बहुत difficult नहीं था, आसान problem ही था, hopefully समझ में आगया होगा, इसका next part देखते हैं, बच्चों, same comprehension है, and आपको बोला गया, if the collision occurs at t0 is equals to pi by 2 omega, अगर मैं बोलता हूँ कि time जो हो गया है, वो pi by 2 omega हो गया है, total time, 2 pi by omega होता है, so I can say यह total time period का t4th के बराबर है, t4th पे क्या होगा, अगर extreme position पर object है, तो वो आपका, sorry mean पर था था था, वो extreme पर पहुँच चुका है, ठीक है, देखते हैं अभी क्या होगा, तो यहाँ पर यह object t is equals to 0 डालने पर mean position पर है, पता है आपको, तो यह extreme पर पहुच चुका है, ठीक है, आगे पूछा है, then the value of 4b square upon a square will be, ठीक है, देखते हैं, तो sir, at, यहाँ पर बोला गया है, at t is equals to t by 4, your objects will be like this, ठीक है, यह इनकी mean position है, बच्छो, mean position से यह बहर की तरफ पहुच चुके हैं यहाँ पर, इनकी velocity यहाँ पर जो है, v2 b 0 है, and v1 b आपकी यहाँ पर, इस instant पर जीरो है, और जो इधर से ball आ रही थी, यह जो ball आ रही है, इसकी velocity आपको अल्रेड़ी given है, a omega by 2, that is given, a omega by 2, ठीक है, और इस time पर अगर collision हो जाएगा, तो अगर elastic collision है, तो balls अपनी velocity exchange कर लेती है, after collision का जो picture में आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर, तो देखना, just after collision, यह पीछे वाली ball जो है, यह rest पर आ जाएगी, और यह वाली ball जो है, motion चालू कर देगी, a omega by 2 से, ठीक है, system ऐसा का, ऐसा ही है अभी भी, यह ball भी अपनी उसी position पर है, extreme पर है, और यह mean position था, अब पीछे वाली ball का खेल खतम हो चुका है, बच्चों यहाँ पर, यह वाली ball आगे चल रही है, यह वाली ball rest पर है, ऐसे situation में, अगर आपको SHM देखना होता है, तो आपको center of mass की frame में जाना पड़ता है, ठीक है, so, आप बोल सकते हैं, यह आपर जो VCM है, उसकी value आ रही है, M A omega by 2 plus 0 divide by 2 M, तो यह निकल के आया, sir, M से M कड़ गया, बच्चों यहाँ पर A omega by 4, that is the velocity of VCM in this scenario. So, let me convert this problem into the frame of center of mass, so, in frame of center of mass, in frame of center of mass, center of mass की frame में कहानी ऐसे हो जाएगी, ध्यान से देखना, इन ही दो बोलों की बात की जाएगी, ठीक है, with respect to center of mass में देख रहा हूँ, center of mass VC A omega by 4 से आगे जा रहा है, तो इसकी velocity में से, मैंने क्या लिख दी आपकी यहाँ पर, A omega by 2 minus VC, तो minus VC करते ही यह value कित्ती निकल के आगे, the value of this is coming as A omega by 4, इसके लिए मैंने क्या बोला, कि यह ball कित्ती से जा रही है, 0 minus VC, 0 minus VC करूँगा तो minus A omega by 4 आगे, basically A omega by 4 से अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है, अब आपको जो है, extreme positions पे velocity पता है, center of mass के frame में, अब final जो equation है, I hope यह चीज तो हमने पढ़ी रखी है, that velocity at any instant is given as, याद करो formula, जो आप SHM के अंदर पढ़ के आते हो, that formula says that, velocity is given as, omega times of, amplitude का square, इन्होंने question में बोला था, आप लोग के लिए, कि नया amplitude क्या हो जाता है बचो, नया amplitude is B, तो आपने बोला की, same angular frequency है, तो omega, and B square, minus X square, center of mass के frame में, अगर आप यह equation लगा दोगे, तो अभी आप इस question को यहाँ पर, solve कर पाओगे, और final answer यहाँ पर, बता पाओगे, तो velocity की value बच्चों, आपको पता है, A omega by 4, आपकी यहाँ पर निकल के आ रही है, ठीक है, then आप दूसरे side omega डाल दीजिए, and that will be equals to, डाल देता हूँ मैं data आपको, extreme position पर पहुँच चुका है, तो extreme position कितनी है आपर, यह A था distance, A distance था, similarly, यह भी बच्चो, A distance था, problem अच्छा था, ऐसा नहीं था कि problem, बहुत easy problem है, ठीक है, अब यह अपने A amplitude पर ही है, situation में, ठीक है, तो मैं कहा देता हूँ sir, यह value I, A omega by 4, is equals to omega times of, B square minus A square, omega omega गया, square किया, तो A square by 16, is equals to, B square minus A square, यहाँ से, चीजों को arrange करने के बाद, जो final answer, हमारा निकल के आ रहा है, A square इदर आएगा, तो वो बन जाएगा आपका बच्चों, 17, A square by 16, is equals to B square, तो यह final result, यहाँ पर आ रहा है, बच्चों हमारा, is equals to B square के बराबर हो जाता है, यह, and, हम कह सकते हैं, यहाँ पर, सर रिजल्ट में पूछा था आपसे, the value of 4B square by A square, तो 4B square by A square, अगर हम से पूछेंगे, तो 4B square divided by A square, is equals to, यहाँ पर बनेगा आपका 17 by 4, 17 by 4 is 4.25, I hope इसका answer 4.25 होना चाहिए, देख लेते हैं कि 4.25 इसका correct answer है या नहीं है, तो इस problem का बच्चों, correct answer जो था, 4.25 ही था, so very good, इस तरह से जो है, हमने इस problem को देखा कि कैसे solve करना है, एक बहुत ही बढ़िया problem, ठीक है, तो मैंने आपको अल्रेडी बता जिया था, कि यह जो comprehension है, class 11 center of mass collision से, इसका second part जो है, थोड़ा tougher side चला गया था, थोड़ा hard part था, बागी first part तो जो है moderate side ही था, that's all about this session बच्चों, आपको हमने जो है पूरा, J.E. advance का paper जो है आपर करके बताया, hopefully बाते समझ में आया होगी, best wishes for you guys, all the best and, अगर आपको किसी भी चीज में दिक्कत है, किसी भी solutions में और हम से चीजे जानना चाहते है, so you all can comment below the video, we are there to help you guys, thank you बच्चों.